ही गाइज कैसे हो सारी मैं हो आपकी यूट्यूब स्टड़ी पार्टनर की आरा तो आज की वीडियो की रिक्वेस्ट की थी मेरी स्वेट यूट्यूब फ्रिंड उदिता ने गाइज I know the making of a scientist might be a tricky chapter for many of us here शुरू में मुझे भी इसमें ज़रा difficulties face करनी पड़ी थी I understand properly in fact जब 11 January को मेरा English का preboard था तब इसी chapter में से एक two marks a question भी आ गया था luckily वो एक option था so I skipped it look सीधी सी बाद तो ये है कि word to word मैं या कोई भी आपको समझा देगा और आपको समझ भी आ जाएगा पर इस chapter में दिक्कत आती है facts को समझने और याद करने में being a 10th grader myself मुझे भी इस Richard Ebright की achievements याद नहीं हो रही मैं भी 10th में हूँ आप भी 10th में हूँ तो probably मेरी और आपकी दिक्कते भी similar होंगी इसलिए आज इस बार मैं इस story के तरीके से narrate करते हुए ये chapter आपको या फिर word to word explanation आपको नहीं दूँगी ऐसे आपको chapter नहीं समझाऊंगी आज हम लोग लेंगे इस biographical chapter के लिए एक वैसा ही factual approach and I am sure कि revision point of view से ये video काफी helpful रहेगी आपके लिए so let's not waste any more time and get going इस chapter के end में मैंने आपके लिए कुछ slides भी prepare कर रखें जिनका आप screenshot ले सकते हो for easy memorization but before that I have a challenge for you guys yes guys आज आपके लिए मेर पास एक challenge है करना क्या है कि इस video में मैंने कितनी बार दो words achievement और shock बोले हैं आपको count करना है and नीचे comment section में मुझे बताना है so let's see कि इस challenge को कौन accept करता है और कौन जीतता है and now let's get back to the chapter so look हम यहाँ start कर रहे हैं Richard E. Brad की 20s की age से not from his childhood this is because 22 की age में उन्होंने एक बहुती बड़ी discovery की थी he had already been a scout in his previous years जो कि हमें बताता है कि वो कितने talented थे however at the age of 22 उन्होंने अपने एक college roommate James R. Wong के साथ sales की working पर एक new theory discover की थी जिसने science की पूरे दुनिया को हैरान कर दिया था ये theory एक article के रूप में एक बहुती popular scientific journal में भी publish होई थी जिसका नाम था The Proceedings of the National Academy of Science ये scientific journal इतना important था कि पहली बार ऐसा हुआ है कि इसने college के students के काम को भी publish किया ये एक इतनी बड़ी achievement थी मानो किसी ने 15 साल की छोटी सी उमर में big leagues बनाई हूँ या baseball के game में पहली बार batting करते ही home run बना लिया हूँ However, Richard, science और कई दूसरी fields में already बहुत कुछ achieve कर चुके थी और इतनी सारी success की शुरुआत butterflies से हुई थी वो कैसे आईए देखते हैं Richard अपने parents के एक लौते बेटे थी और वो Pennsylvania की reading नाम के शहर में not side में रहते थी being an only child वो इतना कुछ नहीं कर सकते थे जैसे baseball खेलना, football खेलना जो की team वाले games हैं पर what he did was to collect things कि पहले कभी मेरा भी एक shock था so I can relate kindergarten की उमर से ही Ibright बड़े determination के साथ butterflies इखटी करते थे साथ साथ पत्थर, fossils और coins भी इसके साथ ही उन्हें stargazing यानि रात में stars और उनके constellations देखने का बहुत shock था जिसके कारण वो एक eager यानि willing astronomer भी थे पर लेकिन Ibright की massive success के पीछे उनकी मदर का भी काफी contribution है, वो हमेशा उसको encourage करती, उसे trips पर ले कर जाती, telescopes, microscopes cameras और बाकी mounting equipment भी उसे खरीद कर दीती थी, जिसके कारण उसे अपने experiments में काफी help मिली और उनका interest चलते रहा, वो प्यार से Richard को Richie बुला दी थी, Richard की मदर उन्हें कुछ न कुछ काम देती रहती थी कभी कुछ ही आद करना कभी कुछ this kept him really active Ibright पहले ही एक bright child थे और स्कूल के टॉपर थे बाकी पढ़ाई के अलावा वो और बच्चोही की तरह खेलते गूमते गूतते रहते थे उन्हें butterflies collect करना बहुत पसंद था कि by the time वो second class में आये अपने hometown reading के पास की butterflies की पूरी 25 की 25 species यानि नसले उन्होंने collect कर ली थी यानि इतनी छोटी सी उमर में वो already इतने बड़े स्तर पर काम कर रहे थे here in the stable आप देख सकते हैं कि reading में जो 6 weeks का butterfly collecting season होता है उसमें कौन-कौन सी नसली थी जो रिचर्ड ने collect की वो really हम इमेजन नहीं कर सकते कि उन्होंने ऐसा कैसे किया होगा how he managed to do so क्योंकि butterflies को पकड़ना इतना मुश्किल होता है however उसके बाद रिचर्ड ने butterflies collect करनी बंद कर दी थी और शायद से वहीं उनका ये शोक हमेशा के लिए गाया भी हो जाता पर लेकिन उनकी life में उस समय एक turning point तब आया जब उनकी mother ने उनके इस talent को दीखते हुए उन्हें एक book दे जिसका नाम था The Travels of Monarch X Monarch butterflies की ही एक species है और उस book में बताया गया था कि कैसे Monarch butterflies Central America तक migrate करती है ये book उनके लिए इतनी important इसलिए रही because it opened the world of science to him इसे book के कारण उनका butterflies में interest और भी भढ़ गया बुक के end में readers को prompt किया जाता था उन्हें कहा जाता था कि वो butterflies की migrations को study करने में help करे Toronto University जो की Canada में है उसके professor Dr. Frederick A. Urquhart I'm sorry ये बहुती अजीब सी pronunciation है तो Dr. Fred ने readers के लिए readers को research के लिए butterflies को tag करने के लिए कहा था इस tagging में होता क्या है कि butterflies को पकड़ कर उनके wings की निचले हिस्से पर एक adhesive यानि चिपकने वाला tag लगा दिया जाता है छोटा सा उस tag पर उस butterfly की catching location के बारे में information होती है कि उसे किधर पकड़ा गया फिर उसे छोड़ दिया जाता है और उड़ते उड़ते वो जहां पहुचती है उधर researchers उसे ढूंट कर उस tag के थूपता लगा सकते हैं कि butterfly किधर से आई हैं इसके थूप उसकी traveling history के बारे में search कर सकते हैं तो Ibride को तो पहले ही butterflies collect करने का shock था उनकी मदर ने Dr. Urquhart को उसके इस interest के बारे में एक letter लिखा As a result, Ibride को उनसे instructions मिले and he started tagging butterflies Ibride की hometown reading में Summers की दौरान butterfly collecting season केवल 6 weeks के लिए ही होता था जिसके कारण उन्हें पकड़ना काफे मुश्किल रहता था क्योंकि इतने कम समय में आखे कितनी butterflies पकड़ सकेंगी हम एक एक करके इतनी butterflies नहीं भकड़ी जा सकती थी इसलिए what Richard did is that he raised a flock of butterflies यानि उन्होंने एक तरह से butterflies को पालना शुरू किया वो एक female monarch को पकड़ते उसके eggs को लेते और अपने सालों तक Richard का बेस्मेंट monarch butterflies का घर बना रहा लेकिन eventually यानि समय की साथ साथ Richard का tagging में interest खोना शुरू हो गया it was because ये एक tedious यानि काफी महनत लेने वाला पर boring काम था और उन्हें ज्यादा feedback यान response या answers नहीं मिलते थे इससे मुझा याद आया अभी कि आभी मुझे feedback दो comment section में कि आपको chapter समझ आ रहा है या नहीं आ रहा और ये approach आपको कैसा लगा खेरम chapter की और बढ़ते हैं तो Richard को इतनी response इतना feedback नहीं मिलता था, in fact उनके दवारा tagged butterflies में से केवल दो को ही दुबारा पकड़ा गया, वो भी आसपास के area में ही थी about 75 miles from where Richard lived this shows की इतनी मेहनत के बावजूत, tagging से Ibride को उतने results नहीं मिले जितना वो deserve करते थी अब जब वो 7th class में आई तो उन्होंने एक county science fair यानि regional science fair में ही participate किया, जिसमें वो हार गये उन्होंने frog के tissues की slides को एक microscope के नीचे display किया था उस दिन उन्हें पता चला कि real science क्या होती है जो भी winners थे, उन्होंने असली experiments किये थे केवल diagrams display नहीं किये थे तब Richard को realize हुआ कि science is about doing research and experiments not need displays now we get to know कि Ibride का बहुती competitive nature था अब उन्होंने decide किया कि अगले साल इस county science fair के लिए वो असली experiment करेंगे on insect work because he was really interested in it since his childhood days तो उन्होंने Dr. Urquhart से contact किया जिन्होंने उन्हें कई सारे ideas और suggestions दिये इन experiments के कारण वो अपने high school years में काफी busy रहे और county science fairs और international fairs में जीते भी now 7th class के बाद जब वो 8th class में आए उन्होंने एक experiment conduct किया जिसमें उन्होंने Monarch caterpillars की viral disease का reason ढोडने की कोशिश की उन्हें लगा कि इस बिमारी के virus beetles के थूँ transmit होते है let me show you how beetles look so ये beetles बड़े बड़े कीडे Richard को लगा कि इन्हीं के कारण Monarch butterflies में viral disease बनता है तो इसलिए उन्होंने क्या किया उन्होंने butterflies और beetles को साथ में पाल कर देखा पर कुछ खास results नहीं मिले however experiment में लगे hard work और efforts ने उन्हीं जिता ही दिया अगले साल 9th class में उनके science fair के project का topic था एक theory को test करना कि Viceroy butterflies Monarchs को copy करते हैं ये नहीं let me show you how they look जो Monarchs होते हैं उनके wings जरा lower side की ओर turned होते हैं however Viceroy's की wings उपर की ओर होते हैं so they have the same vermilion color same orange color and scale pattern on wings बस wings की position different है तो माना ये जाता है कि Viceroy's Monarchs की तरह इसलिए दिखते हैं क्योंकि birds Monarch butterflies को खाना avoid करते हैं they don't seem tasty to the birds इसलिए Viceroy's अपने survival chances को बढ़ाने के लिए Monarch butterflies की तरह दिखते हैं उन्हें copy करते हैं अब Ebrite में क्या किया उन्होंने experiment किया कि birds Monarchs को खाते हैं या नहीं उन्होंने देखा कि एक starling bird जिसके बारे में keywords में पीछे दिया हुआ है कि it is a black bird जो कि बिल्डिंग्स में रहती है और mimicry कर लेती है वो starling वैसे कुछ खाय न खाय वो Monarchs को बड़े खुशी-खुशी शौक से खा जाती है तो बाद की research से पता चला कि Viceroy's Monarch butterflies को copy करते हैं ये project overall county science fair में third position पर आया और zoology division में first position पर आया अब high school में पहुँच कर अपनी दूसरी साल में उन्होंने एक और research की जिसमें उन्होंने एक unknown insect hormone के बारे में पता लगाया जिससे indirectly उनकी cell वाली theory भी discover हुई Now what happens is that एक Monarch butterflies के pupa पर 12 golden spots होते हैं Let me show you तो ये Monarch pupa पर 12 golden spots होते हैं Mostly हर किसी का यही assumption यानि यही guess रहता था कि वो spots केवल ornamental है यानि यूँ ही सजाविट के लिए है However, Richard और Dr. Urkuart ने ये पता लगाने की कोशिश की कि वो सच में किस परपस के लिए हैं अपने एक और friend की help से Ibrite ने एक device बना कर ये शो किया कि ये spots एक ऐसा hormone बना रहे थे जो कि butterfly की development के लिए necessary था इतनी important research के लिए वो county science fair जीते और इसी project के थूँ उनकी entry हुई International Science and Engineering Fair में जहां zoology division में वो third position पर जीते इसी दौरान उन्हें मौका मिला गर्मियो की दौरान Walter Reed Army Institute की Entomology Laboratory में काम करने का Now, as a high school junior he continued his experiments and won first place at the International Science Fair which gave him another chance to work in the same laboratory Senior year में उन्होंने थोड़ा advanced होकर काम करना शुरू किया What he did is that उन्होंने एक monarch butterfly के wings के cells को एक culture solution में grow किया और फिर show कर दिया कि cells के वल तभ ही divide होंगे और scales में develop होंगे जब उन्हें उन gold spots का hormone मिलेगा इस advanced project के लिए वो एक बार फिर से first आई और graduation के बाद फिर से उसी army lab में गई और फिर उस US के agriculture department की laboratory में भी उन्होंने काम किया After joining the Harvard University एक बहुती बड़ी बहुती respected university है अपने freshman यानि पहले साल के बाद वो फिर से agriculture department की lab में गई और वहाँ उन्होंने उसी gold spots वाले hormone पर experiments किये और उस hormone का chemical structure identify किया करीब देड़ साल बाद यानि one and a half years के बाद अपनी junior year में ही उन्होंने finally अपनी cells वाले theory का idea मिला उन्हें और वो भी तब जब वो उस hormone के chemical structure की x-ray photos को देख रहे थे इन photos ने ही उन्हें biology के एक major puzzle का answer दिया कि एक cell DNA को कैसे read करता है, decode करता है being science students हमने last year in fact इस साल 10th में भी ये पढ़ा है कि DNA cell के brain nucleus के अंदर पाए जाने वाला एक thread-like substance होता है जो कि heredity यानि traits के transmission को control करता है दस DNA life का blueprint है जैसे ही Ebrite ने इस theory का पता लगाया वो और उनकी college roommate James R. Wong ने पूरी रात जाक कर उन molecules की pictures बनाई और structural models बनाई साथ मिलकर उन्होंने अपनी theory को explain करते हुए वो article भी लिखा जो की proceedings of the National Academy of Science में publish हुआ था Finally, Richard Harvard से highest honors के साथ graduate हुए और 1510 students की class में वो second number पर थी Later on, वो Harvard Medical School में ही अपनी theory के ओपर experiments करते हुए एक graduate student researcher बने ये theory इतने important इसलिए है क्योंकि ये कई basic life processes को समझने में helpful रहेगी In fact, इसके जरीए cancer जैसे बिमारी को भी prevent किया जा सकता है के वल इब्राइट की scientific curiosity के कारण ही ये सब possible हो पाया Along with science and academics वो extracurricular activities में भी participate करते रहे For example, debates, public speaking, photography, etc. In fact, he is also a good canoist Cano क्या होती है? वो एक lightweight, छोटी सी boat होती है जिससे Richard शौक से row करते थे High school में हमेशे top grades लाते थे और studies में कोई दिक्कत होती नहीं थी Hence, वो अपना काफी time debating clubs और model UN clubs को भी devote करते थे Model UN clubs यानि model United Nations club जिसके in the United Nations की organization जैसा ही एक model बनाया जाता है वैसे ही एक तरह से ये role play लगा लीजे So, he admired his assistant teacher a lot जिनका नाम था Richard A. Weherer वो debate clubs और M.U.N. clubs के advisor थे और Richard के लिए एक inspiration भी थे क्योंकि उन्होंने उसे नए ideas दिये Even Mr. Weherer भी Ebride को काफी पसंद करते थे क्योंकि वो हमेशा अपने काम में extra efforts लगाता था Butterflies के उपर research के दौरान भी वो रात को 3-4 घंटे debates के लिए research करता था And this impressed his teacher a lot Moreover, Mr. Weherer बताते थे कि Richard का competitive स्वभाव उन्हें काफी पसंद था क्योंकि वो सही reasons के लिए जीतना चाहते थे केवल prizes के लिए नहीं वो हर काम में अपना best दिना चाहते थे That's why he wanted to win and be the best एक अच्छा scientist बनने के लिए ये competitive spirit भी चाहिए What is necessary is that the person should have a first rate mind उसमें curiosity यानि जानने के इच्छा होनी चाहिए और will to win यानि जीतने के चाह होनी चाहिए Richard E. Bright के अंदर ये सारी qualities है which has made him a great scientist The travels of Monarch X पढ़ने के बाद से लेकर आज तक उन्होंने अपनी curiosity को नहीं खोया Thus we can see how he became such a great scientist अब जब हमारा chapter finish हो गया है I hope आपको समझ आ गया हूँ अब हमें बस इसके facts याद करने है जिनके लिए मैंने ये slides प्रपेर की है आप इनका screenshot ले लेना तो by second grade क्या किया था Richard E. Bright ने 25 species collect की थी book receive की थी 7th grade में county science fair में हार गए थे frog tissues के slide थी 8th grade में Monarch butterflies की disease के उपर viral disease के उपर काम किया था उसके बाद 9th grade में viceroyz और Monarchs की theory पे काम किया जिसके अंदर zoology division में first आए और overall fair में third आए high school के second year में जो Monarch pupia की 12 gold spot से उन पर काम किया county science fair में first आए international fair में entry मिल गई senior year में Monarch के wings को culture में grow किया zoology division में international fair में first आगई और 22 years की age में and finally James R. Wong के साथ उन्होंने अपनी working of cells के ओपर theory journal में लिख डाली now I really hope कि ये chapter आपको clear हो गया हूँ if you like my explanation do not forget to give it a big thumbs up and also comment down in the section below साथ-साथ अपने friends और classmates के साथ share कीजिए ताकि हमारी ये family और आगे तक जा सगे thanks for watching guys